हमने पूरी विवस्था कर दी, दिल्ली के अंदर आपके बच्चों की अच्छी शिक्षा के लिए पूरी विवस्था कर दी हम लोगों ने, बारवी क्लास तक सरकारी स्कूल है, शांदार पढ़ाई है, सरकारी स्कूलों में भेजो, अब तो आपको जानके ताज्यों होगा, इस साल धाई लाख बच्चे प्राइवेट स्कूल छोड़के सरकारी स्कूलों में आए हैं, धाई लाख धाई लाख बच्चे ये तो हमारा डेटा है, धाई लाख बच्चे प्राइवेट स्कूल छोड़के सरकारी स्कूलों में आए हैं, तो सरकारी स्कूल बड़े अच्छ कि अगर आप किसी इंस्टिट्यूट में कोचिंग कराऊ वकील बनना है डाक्टर बनना इंजिनियर बनना है रेलवे के पेपर देने में कोचिंग करने पड़ती है एक एक कोचिंग में तीन तीन चार चार लाख रूपे लेते हैं हमने आपके बच्चों के लिए स्कीम बना दी आप कोचिंग इस्टिटूड़ एंड मिशन ले लो सारा पैसा हम दे पूरे देश में अकेली सरकार है हमारी अकेली सरकार है पैदा होने से लेके और उपर से उपर तक की पढ़ाई का इंतजाम कर दिया हमने बता रहा हूँ अभी एक एक करके तो आप एडिमिशन लो हमको आके बता दो जी मैंने फलाने फलाने इंस्टिटूट में एडिमिशन ले लिया मैं अपने बच्चे को इंजीनियर बनाना चाहता हूँ डाक्टर बनाना चाहता हूँ फलाना डिमका जो बनाना चाहते हो आप वो आईएस बनाना चाहता हूँ आईपिएस बनाना चाहता हूँ जो बनाना चाहते हो बच्चे को एडिमिशन दिलाओ उसकी कोचिंग का सारा खर्चा माना, जब बच्चा कॉलिज में जाएगा, तो कॉलिज में दस लाक रुपे तक का लोन देते हैं आपके बच्चे को, कुछ भी गीरवी नहीं रखना, कोई कहने गीरवी नहीं रखने, सरकार आपकी बच्चे की तरफ से गारंटी देती है, कि अगर ये बच्चा ये मैंने और राजंदर गौतम जी ने बैठ के इसको पूरा बनाया था, ग्रेजुएशन के बाद अगर आपका बच्चा बाबा साब अंबेड कर की तरह डॉक्टरेट करना चाहता है, अगर आपका बच्चा अमरीका जाके, अगर आपका बच्चा इंगलेंड जाके डॉ चाहता है, एम टेक करना चाहता है, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहता है, आपको बाबा साब अंबेड करके जितना संखर्शनी करना पड़ेगा, उसका सारा खर्चा दिल्ली सरकार देगे, आप पूरी दुनिया की बेस्ट से बेस्ट युनिवस्टी में अपने को बढ़ाओ, विदेशों में आपके बच्चों को बढ़ाने का खर्चा दिल्ली सरकार देगे, बाबा साब अंबेड करका सपना था, कि हर दलित बच्चे को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, सब्तर साल के अंदर वो सपना पूरा नहीं हुआ, मैंने कसम खा कि ने आया हूँ, मैं वोट नहीं माँग राओ, मैं पैसे भी नहीं माँग राओ, आज आप से एक बच्चन मांग राओ, कुछ भी हो जाए, सारे जने अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा दोगे की नहीं दोगे, दोनों आथ खड़े करके बताना, हमें अ और सबसे बड़ी, आज सबसे बड़ी देश भक्ती यही है, सारे जने अपने अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देदो, अपने अपने बच्चों को लायक बना दो, भारत महान देश बन जाएगा, यह बच्चे ही हमारा भविश्य है, और भारत आके कैसे बढ़ेगा, सब के बच्ची अच्छे हो गए तो भारत अच्छा हो गया है कि नहीं है